वंचित बहुजन आघाड़ी में शामिल हुए विधायक शरद पवार को लगा तगड़ा झटका। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं nationalchaupal। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव को लेकर अब सियासत काफी ज्यादा तेज हो चुकी है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर से आपको रूबरू कर रहे हैं। बता दें कि वंचित बहुजन आघाड़ी में अब जो विधायक है वो शामिल हो चुकी है। शरद पवार को एक बड़ा झटका लगा है। राष्ट्रवादी कांग्रेस को छोड़कर उन्होंने अब वंचित बहुजन आघाड़ी का दामन थाम लिया है। आखिर कौन विधायक है, कहां से ये ताल्लुकात रखते हैं और इससे क्या कुछ फर्क महाराष्ट्र की राजनीति में खास तौर पर उस विधानसभा क्षेत्र में देखने को मिलेगा जिस विधानसभा क्षेत्र से ये विधायक ताल्लुकात रखते हैं। बता दें कि परभनी की गंगाखेड़ विधानसभा, परभनी की गंगाखेड़ विधानसभा से जो विधायक रह चुके हैं उन्होंने अब वंचित बहुजन आघाड़ी का दामन थाम लिया है। ऐसे में जिस तरीके से लगातार इनकी विधायकी लग-, तकरीबन तीन बारी से देखी जा रही है और अब लगातार तीन बारी से जीतने के बाद इस बारी उन्होंने 2020 में, अ, राष्ट्रवादी कांग्रेस का दामन थामा था, लेकिन अब समय के मुताबिक राष्ट्रवादी कांग्रेस में लगातार जो अनबन चल रही है, जो बात एक दूसरे से नहीं बन पा रही है, इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए इसके साथ साथ वंचित बहुजन आघाड़ी के प्रकाश आंबेडकर इनकी राजनीति से प-, प्रभावित होकर उन्होंने अब आने वाले विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए वंचित बहुजन आघाड़ी का दामन थाम लिया है। तमाम तस्वीरें भी आपके साथ साझा करेंगे। ये तस्वीरें आप देखिए, ये उस वक्त की तस्वीरें जब वंचित बहुजन आघाड़ी को लेकर उन्होंने अपनी सदस्यता ली। इसके साथ साथ प्रकाश आंबेडकर इनके नेतृत्व में इन्होंने वंचित बहुजन आघाड़ी में इन्होंने प्रवेश भी किया है। तो तस्वीर के साथ साथ आपको नाम बता दूं कि आखिर, अ, कौन है जिन्होंने वंचित बहुजन आघाड़ी का जो दामन है वो थामने का काम किया है। तो तस्वीरों के साथ साथ आपको मैं बताना चाहूंगा कि यहाँ पर सीताराम, अ, घनघट, सीताराम घनघट को आप देख रहे हैं, जिन्होंने उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे में और इसके साथ साथ अगर बात करेंगे तो 2009 में ऐसे तीन बारी के वो विधायक रह चुके हैं और अब उन्होंने वंचित बहुजन आघाड़ी का दामन थाम लिया है। परभनी के गंगाखेड़ विधानसभा से ताल्लुकात रखते हैं सीताराम घनघट। अगली तस्वीर आप देखिए, ये तस्वीर में आपको आंकड़े दिखेंगे। उन्नीस सौ पंचानवे में सीताराम घनघट इंडिपेंडेंट पॉलिटिशियन, इन्होंने स्वतंत्र जो है इन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ा था। उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में भी सीट से इन्होंने चुनाव जीता। उसके आगे बात करेंगे, आप देख रहे हैं दो हज़ार नौ में, दो हज़ार नौ में भी सीताराम घनघट ने ही, अ, स्वतंत्र निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ा और चुनाव जीतने का काम किया। दो हज़ार उन्नीस में उनको सफलता नहीं मिल पाई। दो हज़ार उन्नीस के भी आप आंकड़े आपको दिखाएंगे कि यहाँ पर इन आंकड़ों से आप देख पाएंगे कि दो हज़ार उन्नीस में क्या कुछ परिणाम गंगाखेड़ विधानसभा से रहे हैं।
तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर भी इन्होंने जो चुनाव इंडिपेंडेंट प्रत्याशी के तौर पर लड़ा था और तीसरे नंबर पर कहने के ये देखे जा रहे हैं और तीसरे नंबर पर देखने के बाद इनके पास जो वोट बैंक है ये बड़ा वोट बैंक है, तकरीबन बावन हजार दो सौ सैतालीस यहाँ पर वोट इन्होंने लेने का काम किया। अब आप इस बात का अनुमान लगाइए कि बावन हजार दो सौ सैतालीस वोट सीताराम घनघट अगर रखते हैं तो अगर ये वोट इनके साथ वंचित बहुजन आघाड़ी के माध्यम से जुड़ जाता है, जबकि वंचित बहुजन आघाड़ी के प्रत्याशी को अट्ठाईस हजार आठ सौ सैंतीस वोट मिले, तो ये बावन हजार दो सौ सैतालीस वोट और अट्ठाईस हजार आठ सौ सैंतीस वोट अगर यहाँ पर कुल हो जाते हैं, ये अगर मिल जाते हैं तो निश्चित रूप से ये जो सीट है ये आसानी से वंचित बहुजन आघाड़ी के पाले में जुड़ सकती है। और यहाँ पर परभनी के गंगाखेड़ विधानसभा से वंचित बहुजन आघाड़ी ये जीत का परचम यहाँ से लहरा सकती है। ये तस्वीर आप देखिए, शरद पवार के साथ इनकी मुलाकात काफी ज्यादा नजदीक बताई जा रही थी और लंबे समय से शरद पवार के साथ कहीं ना कहीं जुड़े हुए थे, लेकिन इंडिपेंडेंट लगातार ये लड़ने का काम कर रहे थे। इसी के साथ साथ ये तस्वीर उस वक्त के जब इन्होंने राष्ट्रवादी कांग्रेस को ज्वाइन किया था। यहाँ पर आप अजित पवार इन्हें देख पा रहे हैं, ये 2020 की तस्वीर है और 2020 में राष्ट्रवादी कांग्रेस को इन्होंने राष्ट्रवादी कांग्रेस का दामन थामने का काम किया था। अभी तमाम राजनीतिक पार्टियों से ताल्लुकात हटकर इन्होंने अब वंचित बहुजन आघाड़ी के लिए ही आपको को ही अपनी सबसे पहली पसंद बनाया है। तो ये तस्वीर आप देख रहे हैं प्रकाश आंबेडकर के साथ। अब देखना दिलचस्प होगा कि परभनी की ये गंगाखेड़ विधानसभा किस तरीके से वंचित बहुजन आघाड़ी के लिए निर्णायक साबित होती है, क्योंकि तीन बार के रहे विधायक और इनके पास का वोट बैंक और वंचित बहुजन आघाड़ी भी अपनी एक मजबूत दावेदारी जिस तरीके से परभनी के गंगाखेड़ विधानसभा में रखती है, तो ये तमाम जो तस्वीरें ये साबित करती है और कहीं ना कहीं यहाँ पर सीताराम इनकी जो दावेदारी ये बताती है कि जिस तरीके से उन्होंने बड़े अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ आज वंचित बहुजन आघाड़ी का दामन थामा है, ये तमाम आंकड़े और समीकरण वंचित बहुजन आघाड़ी के अगर पाले में बैठते हैं और तमाम तरीके से ये रणनीतियां कारगर साबित होती है तो निश्चित रूप से यहां से वंचित बहुजन आघाड़ी सीट को जीत सकती है। अब देखना दिलचस्प होगा कि सीट पर भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ कांग्रेस और कांग्रेस के साथ साथ अगर बात करेंगे शिवसेना, तमाम राजनीतिक पार्टियों के साथ इनका मुकाबला होगा और वंचित बहुजन आघाड़ी लगातार दोनों गठबंधनों को, महायुति गठबंधन और इसके साथ साथ महाविकास आघाड़ी गठबंधन, इनको लगातार सवालों के कटघरे में खड़े करते हुए दिखाई दे रही है। प्रकाश आंबेडकर आरक्षण के मुद्दे को लेकर लगातार दोनों राजनीतिक पार्टियों पर सवाल निशान खड़े करते हुए नजर आ रहे हैं और इनके सवालों का जवाब न वंचित बहुजन आघाड़ी के माध्यम से उठाए गए सवालों का जवाब न महायुति की सरकार दे पा रही है, न कि विपक्ष में रही हुई तमाम राजनीतिक पार्टियों के जो पार्टियां है न इनके माध्यम से कोई बात कहते हुए साफ तौर पर दिखाई दे रही है। तो अब इंतजार है 23 नवंबर का, जब नतीजे आएंगे और इस नतीजों में इस सीट को लेकर काफी ज्यादा इंतजार होगा इसके परिणामों का कि यहां पर जो विधायक ने वंचित बहुजन आघाड़ी का दामन थामा है, इससे क्या कुछ अब जो असर है वंचित बहुजन आघाड़ी के परिणामों में देखने को मिलेगा। तो पूरी की पूरी बातचीत को लेकर और जिस तरीके से अपने सैकड़ों कार्यकर्ताओं के साथ सीताराम घनघट इन्होंने वंचित बहुजन आघाड़ी का जो दामन थामा है, ये कितना कारगर साबित होगा, पूरी पूरी की पूरी बातचीत को लेकर आपकी राय प्रतिक्रिया लिखकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे National Chaupal के साथ, मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।